नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Odisha rail hadsa, घायल यात्रियों की मदद के लिए 4 जून को टीम जाएगी उड़ीसा। Cm Hemant सोरेन ने ट्वीट कर जानकारी दी है कि Jharkhand सरकार के अधिकारियों और डॉक्टरों की एक टीम 4 जून की सुबह हेलीकॉप्टर से उड़ीसा के लिए रवाना होगी। उड़ीसा के बालासोर में हुए ट्रेन हादसे में घायल Jharkhand के यात्रियों को टीम द्वारा हर संभव मदद की जाएगी। हादसे में घायल हुए यात्रियों को बेहतर इलाज के लिए जरूरी सभी सहायता दी जाएगी। आपको बता दें कि 2 जून को उड़ीसा रेल हादसे में 288 की मौत हो चुकी है, जबकि छप्पन यात्री गंभीर रूप से घायल हैं। वहीं उड़ीसा के बालासोर में 2 जून को बड़ा रेल हादसा हुआ है। बालासोर से करीब 40 किलोमीटर आगे कोरोमंडल एक्सप्रेस ट्रेन की टक्कर एक मालगाड़ी से हो गई थी। टक्कर के बाद कोरोमंडल ट्रेन की स्लीपर बोगी के 10 से 12 डिब्बे बेपटरी हो गए। ट्रेन हादसे में मृतकों की संख्या बढ़कर 288 पर पहुंच गई है। इस ट्रेन हादसे में छप्पन यात्री गंभीर रूप से घायल हैं। इस हादसे को देखते हुए Cm Hemant सोरेन ने ट्वीट कर जानकारी दिया है कि Jharkhand सरकार के अधिकारियों और डॉक्टरों की एक टीम 4 जून की सुबह हेलीकॉप्टर से उड़ीसा के लिए रवाना होगी। Jharkhand में मानसून की बारिश 20 जून के आसपास। देश में दक्षिणी पश्चिमी मानसून के प्रवेश के संकेत मिलने लगे हैं। केरल में सामान्य से 4 से 5 दिन देरी से मानसून के आने की संभावना है। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग के अनुसार केरल में मानसून 4 से 5 जून को आ सकता है। इसके 15 दिनों के बाद Jharkhand में मानसून आता है। ऐसे में मानसून की हवा सामान्य रही तो 20 जून के आसपास Jharkhand में मानसून की बारिश हो सकती है। इससे पहले राज्य में प्री मानसून गतिविधि शुरू हो सकती है। बता दें, जून के दूसरे सप्ताह से प्री मानसून बारिश शुरू हो सकती है। इसके बाद लोगों को गर्मी से राहत मिल सकती है। जेपीएससी ने फूड सेफ्टी अफसर के लिए निकाली वैकेंसी। जेपीएससी द्वारा राज्य में छप्पन फूड सेफ्टी अफसर के पद पर नियुक्ति के लिए 15 जून 2023 से 14 जुलाई 2023 तक ऑनलाइन आवेदन मांगे गए हैं। परीक्षा शुल्क 17 जुलाई तक जमा कर सकते हैं, जबकि ऑनलाइन आवेदन की हार्ड कॉपी 27 जुलाई 2023 तक जमा करना है। कुल छप्पन पद में अनारक्षित के 22, एसटी के 14, एससी के 6, बीसी वन के 5, बीसी टू के 3 और ईडब्ल्यूएस के 6 पद शामिल हैं। अभ्यर्थी की आयु 1 अगस्त 2020 को न्यूनतम 21 वर्ष निर्धारित की गई, जबकि अधिकतम उम्र सीमा अनारक्षित के लिए 35 वर्ष, बीसी वन के लिए 37 और महिलाओं के लिए 38 वर्ष निर्धारित की गई है। बता दें, नियुक्ति के लिए 200 अंकों की लिखित परीक्षा व 30 अंकों के इंटरव्यू के माध्यम से होगी। अनारक्षित व ईडब्ल्यूएस अभ्यर्थी के लिए परीक्षा शुल्क छः सौ रुपये प्लस बैंक चार्ज लिया जाएगा।
उड़ीसा हादसा के रेलवे रिपोर्ट में खुलासा, सिग्नल वापस लेने के कारण हुआ था हादसा। उड़ीसा में रेलवे के ज्वाइंट इंस्पेक्शन प्रारंभिक रिपोर्ट के अनुसार सिग्नल वापस लेने के कारण बलेश्वर में भीषण ट्रेन दुर्घटना हुई है। रिपोर्ट के अनुसार मुख्य लाइन से गुजर रही बारह आठ सौ इकतालीस कोरोमंडल एक्सप्रेस को गलत सिग्नल दिया गया था। जब तक सिग्नल वापस लिया गया तब तक यह ट्रेन लूप लाइन में घुस गई। लूप लाइन में पहले से ही मालगाड़ी खड़ी थी, जिससे जाकर कोरोमंडल एक्सप्रेस टकरा गई। ठीक उसी समय बारह आठ सौ चौंसठ Bengaluru Howrah superfast express down line से गुजर रही थी। इसकी भी दो बोगियां बेपटरी होकर चिपटी हो गई। पीटीआर के अनुसार यह ट्रेन बहनागा बाजार से पहले मेन लाइन का सिग्नल दिया गया था। कुछ सेकेंड बाद ही उसे वापस ले लिया गया। तब तक लूप लाइन में घुस चुकी थी। इस समय इस ट्रेन की गति 128 किलोमीटर प्रति घंटा थी। Jharkhand में आठवीं बोर्ड का रिजल्ट जारी। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल जैक ने आठवीं बोर्ड की परीक्षा का रिजल्ट शनिवार को जारी कर दिया है। परीक्षा में चौरानवे पॉइंट नौ चार फीसदी विद्यार्थी सफल हुए हैं। बता दें, परीक्षा के लिए पाँच लाख बासठ हज़ार पाँच सौ चौंसठ स्टूडेंट ने आवेदन किया था, जिसमें से पाँच लाख तैंतालीस हज़ार एक सौ चौंसठ विद्यार्थियों ने परीक्षा दी। इनमें से पाँच लाख पंद्रह हज़ार छः सौ अट्ठासी विद्यार्थी सफल रहे। छब्बीस हज़ार दो सौ अंठानवे परीक्षार्थी असफल रहे हैं। परीक्षार्थियों का पास प्रतिशत चौरानवे पॉइंट नौ चार रहा है। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल के अध्यक्ष डॉक्टर अनिल कुमार महतो ने रिजल्ट जारी किया है। आठवीं बोर्ड में सबसे बेहतर रिजल्ट कोडरमा का रहा है। कोडरमा से परीक्षा में कुल पंद्रह हज़ार एक सौ छियासी परीक्षार्थी परीक्षा में शामिल हुए थे। इनमें से चौदह हज़ार नौ सौ बीस परीक्षार्थी सफल रहे। वहीं कोडरमा का रिजल्ट अंठानवे पॉइंट दो फीसदी रहा है, जबकि गुमला का रिजल्ट सबसे कम रहा। बता दें, गुमला जिले से परीक्षा में अठारह हज़ार चार सौ पचास परीक्षार्थी शामिल हुए, जिसमें से सोलह हज़ार तीन सौ सत्तावन परीक्षार्थी सफल रहे हैं, जिनमें अठासी पॉइंट छः छः फीसदी रहा है। ट्रेन हादसे में अब तक दो सौ इकसठ लोगों की मौत पर Cm Hemant ने जताया दुख। उड़ीसा के बालासोर में हुए ट्रेन हादसे में अब तक दो सौ इकसठ लोगों की मौत हो चुकी है, जबकि सैकड़ों लोग घायल हैं। इस हादसे ने पूरे देश को झकझोर दिया है। इस दुर्घटना के बाद स्थानीय प्रशासन और एनडीआरएफ की टीम रेस्क्यू ऑपरेशन चला रही है। वहीं राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने भी दुख जाहिर किया है। इसके साथ ही उन्होंने घायलों के जल्द स्वस्थ होने की भी कामना की है। बता दें, उड़ीसा में हुए ट्रेन हादसे के बाद Cm Hemant सोरेन ने मृतकों के परिवार के प्रति संवेदना जाहिर की है। वहीं उन्होंने घायलों के जल्द ठीक होने की कामना की। Cm Hemant सोरेन ने अपने सोशल मीडिया पर लिखा है, उड़ीसा के बालासोर जिले में बहानागा रेलवे स्टेशन के समीप कोरोमंडल एक्सप्रेस ट्रेन के दुर्घटनाग्रस्त होने की हृदय विदारक घटना से मन आहत है। परमात्मा दिवंगत आत्माओं को शांति प्रदान कर शोकाकुल परिजनों को दुख की वह विकट घड़ी सहन करने की शक्ति दे।
कोल्हान में ऑपरेशन क्लीन शुरू, जंगल को टेरर फ्री करना मकसद। कोल्हान में सुरक्षा बलों की ओर से ऑपरेशन क्लीन चलाया जा रहा है। पिछले 20 दिनों में सुरक्षा बलों ने 50 से अधिक आईडी को जमीन से खोदकर बाहर निकाला है और उसे डिफ्यूज किया है। बता दें, कोल्हान में अपना ठिकाना बना रखे इनामी नक्सलियों के आगे बड़ी मुश्किल खड़ी होने वाली है। जिन आईडी बमों का घेरा बनाकर नक्सली अपने आप को अब तक बचाए हुए थे, पुलिस अब उस घेरे को नष्ट करने में जुट गई है। कोल्हान में नक्सलियों के द्वारा लगाए गए आईईडी बमों को निष्क्रिय करने के लिए ऑपरेशन क्लीन शुरू किया गया। पिछले छह महीने में नक्सलियों के द्वारा लगाए गए आईडी बमों की वजह से 10 ग्रामीणों की मौत गाल में समा गए और जबकि एक दर्जन से ज़्यादा सुरक्षा बल भी घायल हो चुके हैं। 2024 लोकसभा चुनाव को लेकर तैयारी शुरू। 2024 लोकसभा चुनाव को लेकर एक ओर जहां राजनीतिक दलों के द्वारा तैयारी की जा रही है, वहीं दूसरी ओर चुनाव आयोग ने भी शनिवार से तैयारी का श्री गणेश कर दिया है। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार ने कहा है कि 2024 लोकसभा चुनाव को लेकर सभी उप निर्वाचन पदाधिकारी और सहायक निर्वाचन पदाधिकारी के प्रशिक्षण कार्यक्रम के साथ ही मतदाता सूची का पुनरीक्षण का काम भी शुरू किया जा रहा है। Jharkhand पुलिस महाअधिवेशन का 15 जून से शुभारंभ। Jharkhand पुलिस महाअधिवेशन 15, 16 और 17 जून को मनाया जाएगा। इस आयोजन की तैयारी और रूपरेखा को लेकर Jharkhand पुलिस एसोसिएशन के अध्यक्ष योगेंद्र सिंह ने पदाधिकारियों और सहयोगियों के साथ प्रेस वार्ता कर कार्यक्रम की विस्तृत जानकारी दी। उन्होंने बताया कि रिम्स के ऑडिटोरियम में तीन दिवसीय Jharkhand पुलिस संगठन का 103वां स्थापना वर्षगांठ और सप्तम महाधिवेशन का आयोजन किया जाएगा। कार्यक्रम में डीजीपी तो मौजूद रहेंगे ही, साथ ही मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन भी आमंत्रित किए गए हैं। पारसनाथ में एक करोड़ के इनामी नक्सली प्रयाग की एंट्री। भाकपा माओवादी संगठन के central committee member Prayag Manjhi उर्फ विवेक दा उर्फ फूचना उर्फ नागो मांझी उर्फ करण दा ने पारसनाथ की कमान संभाल ली है। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार विवेका दा ने पारसनाथ में अपनी एंट्री भी दे दी है। Jharkhand राज्य आवास बोर्ड के अध्यक्ष और सदस्यों की हुई नियुक्ति। Jharkhand सरकार ने राज्य आवास बोर्ड के अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति कर दी है। Jharkhand राज्य आवास बोर्ड अधिनियम 2000 की धारा चार एक क और सोलह दो क के अधीन प्रदत्त शक्तियों का प्रयोग करते हुए रामगढ़ जिला के बरका काना पतरातू निवासी संजय लाल पासवान को अगले तीन वर्षों के लिए Jharkhand राज्य आवास बोर्ड के अध्यक्ष के पद पर नियुक्त किया है। इससे संबंधित अधिसूचना निर्गत कर दी गई। साथ ही Jharkhand राज्य आवास बोर्ड अधिनियम 2000 की धारा 4.1 के अधीन प्रदत्त शक्तियों का प्रयोग करते हुए अगले तीन वर्षों के लिए Jharkhand राज्य आवास बोर्ड के सदस्य के पद पर Ranchi के अभिलाष साहू, पाकुड़ के गुलाम अहमद और Ranchi के नितिन अग्रवाल और धनबाद के पवन महतो को नियुक्त किया गया है।
Ranchi रेल डिवीजन ने जारी किया हेल्पलाइन नंबर। उड़ीसा के बालासोर में शुक्रवार को हुए हादसे में अब तक 233 लोगों की जान जा चुकी है। इतने बड़े एक्सीडेंट के बाद Ranchi रेल डिवीजन ने भी हेल्पलाइन नंबर जारी किया है। अगर किसी के परिजन कोलकाता से चेन्नई जा रही कोरोमंडल एक्सप्रेस या फिर यशवंतपुर हावड़ा एक्सप्रेस में सफ़र कर रहे हो तो वे Ranchi रेलवे स्टेशन से जारी हेल्पलाइन नंबर पर जानकारी हासिल कर सकते हैं। बता दें, Ranchi रेलवे डिवीजन ने हादसे की जानकारी के लिए जो नंबर जारी किया है वे हैं जीरो छः पाँच एक दो सात आठ सात दो छः जीरो, दूसरा नंबर जीरो छः पाँच एक दो सात आठ सात जीरो सात जीरो और तीसरा नंबर नौ आठ तीन पाँच नौ दो एक नौ पाँच जीरो है। डिप्लोमा इन फार्मेसी की द्वितीय वर्ष की परीक्षा रद्द। Ranchi के राजा उलातू स्थित वाई वी एन यूनिवर्सिटी में चल रही डिप्लोमा इन फार्मेसी की परीक्षा में शनिवार को दूसरी पाली में होने वाली द्वितीय वर्ष की परीक्षा रद्द कर दी गई। शनिवार की परीक्षा रविवार 4 जून की सुबह पहली पाली में सुबह 9 से लेकर 12 बजे तक ली जाएगी। वहीं परीक्षा रद्द किए जाने से नाराज परीक्षार्थियों ने हंगामा करना चाहा, लेकिन उपस्थित पुलिसकर्मियों ने सभी को शांत करा दिया। जानकारी के अनुसार 19 मई से 9 जून तक डिप्लोमा इन फार्मेसी की परीक्षा के लिए वाईबीएन विश्वविद्यालय में सेंटर बनाया गया है। आकार लेने लगा रातू रोड फ्लाईओवर। राजधानी Ranchi के लोगों को बहुत जल्द तीन फ्लाईओवर की सौगात मिलने वाली है। कांटा टोली, सिरमन टोली और रातू रोड फ्लाईओवर का। दरअसल इन तीनों फ्लाईओवर का काम तेजी से चल रहा है। बात करें रातू रोड फ्लाईओवर की तो यहाँ भी काम जोर शोर से जारी है। अब जैसे जैसे काम आगे बढ़ता जा रहा है, इनका स्वरूप आकार लेने लगा है। इन फ्लाईओवर के बन जाने से जाम की समस्या से काफ़ी हद तक मुक्ति मिल सकेगी। पारामेडिकल संस्थानों में दाखिला के लिए आवेदन शुरू। Jharkhand के सरकारी और गैर सरकारी पारामेडिकल संस्थानों में दाखिला के लिए आवेदन की प्रक्रिया शुक्रवार से शुरू हो गई है। ये परीक्षा Jharkhand संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता पार्षद द्वारा आयोजित की जाएगी। इस परीक्षा में सम्मिलित होने वाले अभ्यर्थियों को 25 जून तक ऑनलाइन आवेदन कर लेना होगा। आवेदन पत्र में किसी भी प्रकार की त्रुटि या गड़बड़ी होने की स्थिति में 26 और 27 जून तक संशोधन कर सकेंगे। वहीं इस परीक्षा के जरिए इंटर स्तरीय पाठ्यक्रम जैसे फार्मेसी और पारामेडिकल के विभिन्न पाठ्यक्रम में नामांकन होगा। साथ ही इसके माध्यम से मैट्रिक स्तरीय सर्टिफिकेट पाठ्यक्रम जैसे dresser, medical lab attendance, radiographer attendance आदि की पढ़ाई के लिए एक वर्षीय पाठ्यक्रमों में भी नामांकन होगा। परीक्षा ओ एम आर बेस्ड होगी। Ranchi के आड्रे हाउस में लगा क्रिएटिव समर कैंप। कला, संस्कृति व युवा कार्य विभाग शहर में कला को बढ़ावा देने में जुटा है। गर्मी की छुट्टियों को देखते हुए आड्रे हाउस में पंद्रह दिवसीय कला प्रशिक्षण शिविर क्रिएटिव समर कैंप का आयोजन किया गया है।
25 मई से शुरू हुए कैंप में काफ़ी संख्या में बच्चे हिस्सा ले रहे हैं। पंद्रह दिवसीय इस कैंप में Ranchi व आसपास के 240 से अधिक प्रतिभागी भाग ले रहे हैं, जहां इन्हें कला के पांच आयाम शास्त्रीय नृत्य, लोक नृत्य, शास्त्रीय संगीत, चित्रकला और अभिनय कौशल से परिचय कराया जा रहा है। बीते आठ दिनों के प्रशिक्षण में प्रतिभागियों के हुनर में निखार आया है। इस शिविर के जरिए प्रतिभागियों के अंदर छिपी प्रतिभा को निखारने की कोशिश की जा रही है ताकि वह कला के क्षेत्र में आगे बेहतर कर सके। नक्सली लजीम अंसारी के खिलाफ इकसठ केस दर्ज। गुमला में पुलिस मुठभेड़ में मारे गए नक्सली लजीम अंसारी पर गुमला, लोहरदगा व लातेहार जिले में इकसठ केस दर्ज हैं। एसपी डॉक्टर एहतेशाम वकारिब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर बताया है कि नक्सलियों को होने की सूचना टोंगो क्षेत्र में होने के बाद तत्काल ओपीएस प्लान बनाया गया। इसमें एसपी के नेतृत्व में पुलिस उपाधीक्षक अभियान मनीष कुमार, इंस्पेक्टर मनोज कुमार, घाघरा थानेदार अमित कुमार चौधरी व थानेदार चैनपुर आशुतोष कुमार सिंह सहित पुलिस बल के साथ टीम क्षेत्र के लिए प्रस्थान की। जैसे ही टीम टोंगो सेमरा बरटोली जंगल के पास पहुंची तो पुलिस पार्टी के साथ भाकपा माओवादी की मुठभेड़ हो गई। इसमें कुख्यात माओवादी सह एरिया कमांडर लजीम अंसारी मारा गया है। पावर प्लांट में कोयले के स्टॉक को लेकर चिंता बढ़ी। मानसून दस्तक देने वाला है। कोल इंडिया पर मानसून के दौरान कोयला उत्पादन पर सीधा असर पड़ता है। डिस्पैच की गति भी काफ़ी धीमी हो जाती है। ऐसे में कोयला का स्टॉक पावर प्लांटों में रहे, इसको लेकर कोयला मंत्रालय से लेकर कोल इंडिया प्रबंधन ने मंथन करना शुरू कर दिया है। वैसे पावर प्लांटों में फिलहाल औसतन 16 से 18 दिन का कोयला है, जबकि इक्कीस दिन का रहना चाहिए। कोयला मंत्री प्रहलाद जोशी ने 2022-23 की चौथी तिमाही के लिए उत्पादन और डिस्पैच योजना पर काम करने का निर्देश सभी कोयला कंपनियों को दिया है।